जॉब से भी हम बिजनेस से ज़्यादा पैसा बना सकते हैं? सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Dhananjai है। आज मैं इस वीडियो में आपके लिए लेके आया हूँ एक छोटी सी बात। ये शायद बहुत बड़ी बात है और ये शायद हमारी प्लानिंग का हिस्सा होता है जब हम कॉलेज से कॉरपोरेट की तरफ जाते हैं, जब हम स्कूल से कॉलेज की तरफ जाते हैं, तो हमारे मन में होता है कि हम जॉब करें या अपना एक बिजनेस करें। इनफैक्ट जॉब में जब हम जाते हैं और हम देखते हैं कि यार एक हिरार्की है, मेरे जो बॉस हैं बड़ा डिक्टेट करते हैं, जो ओनर हैं उनके पास बहुत लैविश चीज़ें हैं, बहुत पैसे कमाते हैं वो, तो हमारा मन करता है हम जॉब छोड़ के अपना स्टार्टअप करें या अपना कोई बिजनेस करें। तो आज मैं दोनों का एक्सपीरियंस Share कर रहा हूँ कि क्या आपको जॉब में ज़्यादा you know satisfaction है या ग्रो करने के चांसेस है बिजनेस में। याद रखो, कोई भी जब हम ऐसा कंपेयर करते हैं तो कुछ भी ऐसा नहीं हो सकता कि हम हंड्रेड परसेंट किसी एक चीज़ को जनरलाइज कर लें। कुछ चीज़ों में एक्सेप्शन होता है और कुछ सक्सेस रेट जिसका मान लो कम रहता है तो उसको हम इग्नोर करके जो फेलियर रेट है उस पर हम बात करते हैं। क्योंकि कई बार अगर हम सौ लोगों ने स्टार्टअप स्टार्ट किया, मान लो सक्सेस एक का हो रहा है, तो हम थोड़ा सा ऐसे केसेस में खुद संभल के जाते हैं और लोगों को संभल के राय देते हैं। किसी एक ऐसी फील्ड में जहाँ पे 99% लोग सक्सेसफुल होते हैं तो नेचुरली रिकमेंडेशन वहाँ ज़्यादा होता है। इवन if अगर वहाँ पे अर्निंग कम है तो भी सोचा जाता है यार एक जॉब सिक्योरिटी है यहाँ पे। आज आप देखते होंगे इंडियन पेरेंट्स जो हैं उनका जो दिमाग करता है अपने बच्चे के लिए सेफ करियर ऑप्शन में वो ज़्यादातर इंजीनियरिंग और एमबीबीएस यानी डॉक्टर के लिए भेज बनना बनाना चाहते हैं अपने बच्चे को। रीज़न क्या है कि वहाँ पे मोर और लेस एटलीस्ट एक बेसिक स्टार्ट बच्चे को अच्छा मिल जाता है और बच्चे का करियर एटलीस्ट इनसिक्योर नहीं होता, सिक्योर की तरफ रहता है। तो ये जो कंपेयर मैं आज करने वाला हूँ वो आपको बताने वाला हूँ डिफरेंट पैरामीटर पे अपने खुद के एक्सपीरियंस से, और ये हो सकता है मैं आपके आपके राय से मैं डिफ़र कर जाऊँ, लेकिन फिर भी मोर और लेस काफ़ी सही आपको लगेगा। और अपना राय ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम है, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कैपिटल Investment क्या होता है, पैरामीटर एक मैंने कुछ पैरामीटर चूज़ किया, फिर जॉब वर्सेस बिजनेस लिया है। कैपिटल Investment जॉब में ना के बराबर होता है, अपने ड्रेसअप वगैरह के लिए, इंटरव्यू वगैरह के लिए आप तैयार करते हैं थोड़ा बहुत, और अपने बिजनेस के लिए, स्टार्टअप के लिए हाई होता है। वर्क किसके लिए करते हैं आप? कंपनी के लिए करते हैं, एम्प्लॉयर के लिए करते हैं जॉब में, और ओन बिजनेस में कहने को तो हम अपने लिए करते हैं, बट एक्चुअल में मोस्ट ऑफ द टाइम आप अपने एम्प्लॉयर की एम्प्लॉय की सैलरी निकालने के लिए, अपने बिल्डिंग का रेंट निकालने के लिए, आप बैंक से अगर बिजनेस लोन लिए हो तो उनके लिए, वेंडर से सामान लाए हो उनके लिए काम करते हो। ये रियलिटी है, बिजनेस करने वालों से आप पूछ लीजिए।
वीकली ऑफ की बात कर लेते हैं जो personal वेलबींग में आता है। वीकली ऑफ आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर नौकरी कर रहे हैं तो, नहीं मिल रहा है तो कंपनसेटरी ऑफ मिलेगा। कहीं कहीं दो दो दिन मिलता है वीक में, Saturday and Sunday, but Sunday weekly off आपका फिक्स होगा या कोई एक दिन। अपने काम में लगभग ना के बराबर होता है ये, क्योंकि आप लेते ही नहीं हो। आपको लगता है कि आप जाओगे तो आप कंट्रीब्यूट करोगे अपने ऑफिस में, आपके एम्प्लाई अच्छे से काम करेंगे अगर आप वहाँ रहोगे तो आप ना के बराबर लेते हो। लीव फॉर फैमिली और वेकेशन, यार कंपनीज़ में लीव के लिए एक पूरी पॉलिसी होती है। अगर आप अच्छी कंपनी में काम करते हो तो कई कई बार पेड लीव मिलती है और आप फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हो। अक्सर देखते होगे आपके दोस्त जो नौकरी में हो पिक्चर पोस्ट करते रहते हैं, लेकिन अपने बिजनेस में ओ my god very tough, very tough. बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश्ड हो गया है, कई सालों से, बीस तीस सालों से आप कर रहे हो तो जा सकते हो, अदरवाइज जनरली लोग नहीं जाते हैं। अब अगर अगला पांचवा पॉइंट ले लेते हैं, in case company doesn't perform, यार आपके जॉब में तो अगर इन केस आप कंपनी डजेंट परफॉर्म, आप क्या करते हो? प्राइवेट जॉब में हो तो आप नौकरी ज्वाइन कर लेते हो और मोस्ट ऑफ द टाइम आपको नौकरी मिल जाती है। बहुत अगर डिले होगा एक आध दो महीना तीन महीना, और कभी-कभी या काफ़ी ज़्यादा टाइम में आपको बेटर नौकरी मिलती है, ज़्यादा सैलरी पे मिलती है। लेकिन कंपनी अगर डूबती है, परफॉर्म नहीं करती है, तो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस होता है, पोटेंशियल बैंक्रप्सी हो सकती है आपकी। You may be at the level of ten fifteen years back. Getting job is very tough for you, क्योंकि आप कंपनी में काम कर चुके होते हो, अपना खुद की कंपनी में आपका माइंड सेट चेंज हो चुका होता है, फिर आपको नौकरी करना खुद के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। सिक्स पॉइंट में मैं आता हूँ मेंटल एंगेजमेंट। मेंटल एंगेजमेंट कंपनी में अगर काम कर रहे हो, किसी नौकरी में हो, आप जॉब में हो, तो एक डिफाइंड रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप उतने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, घर पे सुकून से आते हो। लेकिन अगर आप अपनी खुद की कंपनी कर रहे हो तो आप प्योन भी हो, यानी स्वीपर भी हो आप अपनी कंपनी के, और बॉस भी हो। अगर कोई कुछ नहीं लेके एक कोई एम्प्लाई नहीं आ रहा है तो उसकी रोल में फिट होना पड़ रहा है आपको, यानी सब कुछ आप ही कर रहे हो, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, सारा टेंशन, बिजली का बिल, जनरेटर ख़राब है, एसी नहीं काम कर रहा है, फ़ैन में दिक्कत आ गई, कंप्यूटर नहीं काम कर रहा है, प्रिंटर नहीं काम कर रहा है, कुछ कैजुअलिटी हो गई, कुछ चंदा मांगने वाले लोग आ गए, ये सारी चीज़ें आपको देखना होता है। तो जॉब इस केस में काफ़ी हद तक टेंशन फ्री रखता है आपको। हायरिंग टेंशन, अब हायरिंग टेंशन जो सेवेंथ पॉइंट मैंने लिया है अपनी कंपनीज में, जॉब की बात कर लूँ पहले, जॉब में क्या होता है, एचआर एक डिपार्टमेंट होता है, वो पूरी टेंशन आपकी ले लेता है, सारी हायरिंग वो खुद करता है। अपनी कंपनी में क्या करना होता है, अपनी कंपनी में आपको हायरिंग करना है, बंदे सूटेबल ढूंढना है। कई बार आपके अवेलेबिलिटी की वजह से वो टल जाता है, डिले हो जाता है और पोटेंशियल लॉस होता है उसकी वजह से। तो हायरिंग भी एक बड़ी टेंशन होती है। एट्थ पॉइंट डिपेंडेंसी। यार डिपेंडेंसी आपकी जॉब में बहुत कम होती है कंपनी को और कंपनी के लोगों पे आपकी। यहाँ पे थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ कई कई बार जहाँ पे बहुत लंबी हिरार्की ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर होता है तो चीज़ों को जॉब में आपको पास कराने में, कोई अगर एक डिसीजन लेने में थोड़ा टाइम लगता है, but at least delay time का बहुत ज़्यादा आप पे इम्पैक्ट नहीं होता। बट जब आप personal अपना काम कर रहे होते हो ना तो काफ़ी फ़र्क पड़ता है ऐसे केसेस में। और ऐसी जगहों पे जैसे कि आप अपना काम कर रहे हो और आपको कोई भी एक डिसीजन लेना है तो सब कुछ पूरा पूरा सिस्टम आपके ऊपर डिपेंड रहता है। जॉब सिक्योरिटी की बात करें, जॉब सिक्योरिटी यार जॉब में तो आपको पता है बहुत हद तक आपके परफॉर्मेंस पे होता है। बहुत हद तक अगर आपने अच्छी कंपनी चूज़ कर ली है तो लगभग आप स्टेबल हो। कंडीशन सिर्फ है कि आपको अच्छा एफिशिएंट होना पड़ेगा। आप अगर अपना काम करते हैं तो ऐसे केसेस में जॉब सिक्योरिटी यानी आपके बिजनेस की सिक्योरिटी आपके साथ साथ आपके पूरे एसोसिएट पे होती है। कई बार सर्कमस्टेंशियल सिक्योरिटी भी होती है। कई बार आप ऐसे एरिया में अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, कोई ऐसा आइडिया लेके आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, कोई एक ऐसा फील्ड आपने चूज़ किया जो डिक्लाइन स्टेज में है, जिसमें चैलेंजेस हैं आगे काफ़ी ज़्यादा, तो जॉब सिक्योरिटी में भी जॉब वाला पार्ट मुझे ज़्यादा सिक्योर लग रहा है। इनकम स्टेबिलिटी, देखो यार अर्निंग पोटेंशियल जो है ना वो जॉब में नेचुरली कम रहता है। एक फिक्स सैलरी मिलती है और आप सैलरी मिलती है तो आप खर्चे उसी हिसाब से मैनेज कर लेते हो। लेकिन अगर आप देखा जाए अपने अपने खुद के बिजनेस में तो वहाँ पे बिजनेस फेलियर का एक रिस्क रहता है। वहाँ पे कभी बहुत ज़्यादा आप गेन कर सकते हो, कभी बहुत ज़्यादा लॉस कर सकते हो, तो वहाँ स्टेबिलिटी नहीं होती है। आपका बिजनेस अच्छा कर रहा है तो आपने बहुत ज़्यादा पैसा एकुमुलेट कर लिया, बहुत सारी प्रॉपर्टी बना ली, लेकिन शायद लॉस होते हुए सारी प्रॉपर्टी और पैसा आपको ड्रेन हो करना पड़ेगा, वो निकालना पड़ेगा वहाँ से, और कई कई बार नेट जीरो ही हो जाता है, इनफैक्ट माइनस हो जाता है। उसके बाद आ जाते हैं इनकम स्टेबिलिटी। आपको सैलरी में रेगुलर है, आपको सैलरी मिलेगी, प्रेडिक्टेबल मिलेगी। जॉब में जैसे बताया कि वेरिएबल होता है, कभी अप कभी डाउन, परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। Career ग्रोथ, career पाथ एक डिफाइंड होता है जॉब में, और कई बार लोग स्विच कर करके अपने career पाथ को बेटर कर लेते हैं। अपने जॉब में वेरिएबल होता है, बिजनेस सक्सेस हो गया तो बहुत ऊपर चले गए, तो यहाँ पे कई कई बार आप अच्छा भी कर सकते हो, बुरा भी कर सकते हो। सारी बातें जो दो तीन मैंने अभी बोली हैं वो सब एक दूसरे से लिंक्ड है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं work life balance. Work life balance job में काफ़ी अच्छा होता है, पैसा थोड़ा कम रहता है लेकिन वर्क लाइफ बैलेंस बहुत अच्छा बना रहता है। आप एक डिफाइंड टाइम के लिए काम करते हो, घर आते हो, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते हो। personal जॉब में अगर स्टार्टअप है, बिजनेस है, उसमें ये चीज़ काफ़ी इनफैक्ट नुकसान होती है इसका, नुकसान फैमिली बियर करती है, बड़ा डिस्टर्ब रहता है। और यहाँ पे आ, सब कुछ डिपेंड करता है कि आप किस स्टेज ऑफ बिजनेस के अपने हो, ग्रोथ स्टेज पे हो, स्टैग्नेशन में हो या डिक्लाइन में हो, इस पे डिपेंड करता है। लेकिन याद रखना, जॉब वाला <laughs> ज़्यादा अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस एंजॉय करता है। रिस्क, ऑफकोर्स सैलरी में रिस्क कम होता है, सैलरी ले रहे हो क्या रिस्क है, एक, एक महीने की सैलरी का रिस्क हो जाता है, जॉब छूटने का रिस्क हो जाता है, लेकिन उससे बढ़िया और उससे बेटर जॉब तैयार रहता है अगर आपके पोट-, अंदर पोटेंशियल है। बिजनेस लॉस में जैसे अगेन बताया काफ़ी दिक्कत हो सकती है आपको। सपोर्ट एंड रिसोर्सेज, यार देखो जब हम जॉब करते हैं ना तो पूरी कंपनी की रिसोर्सेज हमारी रिसोर्सेज हो जाती हैं और हमें कुछ उसके लिए करना नहीं पड़ता, कंपनी कर रही होती है, कंपनी का एचआर कर रहा होता है, कंपनी का पूरा एक सिस्टम लगा होता है रिसोर्सेज प्रोवाइड करने के लिए। लेकिन जब हम बात करते हैं अपने बिजनेस के लिए तो सारा कुछ रिसोर्स हम ही लाते हैं और हम ही लाते हैं, नेचुरली उसका कॉस्ट बियर करते हैं, सारा कुछ हमारे ऊपर ही आता है। थोड़ा सा सेल्फ मैनेज्ड होता है, सेल्फ सपोर्टेड होता है, सेल्फ मैनेज्ड होता है, सेल्फ फंडेड होता है। प्रोफेशनल डेवलपमेंट, देखो यार जब हम जॉब करते हैं तो company sponsored training and education होता रहता है, अ, और अपने बिजनेस में ओन फंडेड होता है। लेकिन यार अब यहाँ पे मैं थोड़ा अपने बिजनेस की तरफ जाऊँगा, वहाँ पे आप वैरायटी ऑफ वर्क करते हो तो नेचुरली प्रोफेशनली आप ज़्यादा समझदार हो जाते हो, ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड कर ले, हो जाते हो। यू नो एक साल अगर आपने जॉब कर ली तो वो पाँच साल के सर्विस के बराबर हो जाता है, जॉब के बराबर हो जाता है, ऐसा मेरा मानना है। नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी बिजनेस में भी होता है, लगभग लगभग structured networking with the company, और वहाँ पे आपके ऊपर होता है must actively seek and build network. अगर आप उस तरह से हैं तब हैं, तब कर सकते हैं, नहीं तो कई बार आप अपने उप-, अपने आप में एक बंधे रहते हो और वहाँ पे आपका एक, एक पूरा एक सिस्टम बन जाता है आपके चारों तरफ जो प्रोटेक्ट करता है आपको बाहर ज़्यादा नेटवर्किंग करने से। तो नेटवर्किंग भी अपने बिजनेस में कम होता है। जॉब वाले आपको देखते होगे बहुत ज़्यादा वो कनेक्टेड होते हैं लोगों से, एक जॉब स्विच किया दूसरे में चले गए। नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी के बाद एडमिनिस्ट्रेटिव बर्डन, यार जॉब में मिनिमल होता है, हैंडल्ड बाय स्पेसिफिक डिपार्टमेंट होता है, आ, और अगर हम अपना बिजनेस कर रहे होते हैं तो high responsible for administrative task हम कह सकते हैं, उसके लिए हमें होना पड़ता है, और फिर वो नेचुरली बर्डन आपके ऊपर आता है सारा कुछ। अब मैं एक आखिरी बात करना चाहूँगा और वो आखिरी बात ये कहता है कि क्या जॉब से भी हम बिजनेस से ज़्यादा पैसा बना सकते हैं? क्या हम नौकरी करके भी बहुत ज़्यादा कार्पस डेवलप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा फंड डेवलप कर सकते हैं, और क्या हम बहुत जल्दी एक रिटायरमेंट प्लान कर सकते हैं या जो मन में आया वो कर सकते हैं, या कोई छोटा-मोटा बिजनेस ऐसे कर सकते हैं, एक अच्छा खासा फंड लेके करें और जिससे उसकी फेलियर वगैरह का डर ना हो, या एक रिस्क ले लें कि इतना रिस्क लेंगे, इतने फेल तक बर्दाश्त करेंगे, नहीं तो हम बंद कर देंगे।
यस, ये जॉब में पॉसिबल है, लेकिन आपको ये सोचना पड़ेगा कि आप इमीडिएटली जिस दिन से आप जॉब ज्वाइन करें या जिस दिन से सोचें या जिस दिन से ये वीडियो देखें, उस दिन से डिसाइड कर लें कि मुझे अपने पर्टिकुलर सैलरी का इतने परसेंट सेविंग करना ही करना है। अब देखो, यहाँ पे भी कई चीज़ें डिपेंड करती हैं। कई लोग फंसे होते हैं, कई लोग पिछला उनका you know history से जो पोटेंशियल लॉसेस वो लेके आए हैं, वो जो अपने कंपनी का लॉस लेके आए हैं, कुछ उनकी फैमिली में कुछ ऐसा हो गया या कुछ उनकी अपनी गलतियों की वजह से वो जो बर्डन है ईएमआई का, खर्चों का, वो मीट नहीं कर पाते अपने जॉब से की सैलरी से, तो बड़ी मुश्किल से वो स्ट्रगल करते हैं और फिर उसको मीट करने के लिए एक विशेष सर्कल में फंस जाते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं है और फिर उनके लिए चैलेंज होता है सेव करना और सेव करना यानी इन्वेस्ट करना, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, आप स्टार्टिंग में हो और आपने ये समझदारी पहले दिखा दी है, तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि आप जॉब से भी 10 से 20 साल के अपने लाइफ साइकिल में, अपने जॉब साइकिल में, you know जब से स्टार्ट करते हो, आप बहुत हैंडसम अमाउंट आप कॉर्पस जमा कर सकते हो। एक करोड़ से लेकर पंद्रह करोड़, बीस करोड़ तक हो सकता है। राइट Strategy आपकी Investment में होनी चाहिए, राइट Strategy आपकी प्लानिंग में होनी चाहिए और ऑफकोर्स Investment के साथ साथ आपको कंट्रोल्ड एक्सपेंडिचर रखना होगा, तब जाके आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। I hope by this way I am ending this. Thank you very very much. Bye bye and take care.